हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल COOK WITH ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी snacks की रेसिपी लेके आई हूं, जिसे आप पार्टी टाइम में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में बना सकते हैं, बस घर के ही कुछ सामानों से बन के तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो इस रेसिपी के लिए यहाँ पे एक कप मैंने बारीक वाली सूजी ले ली है और यहाँ पे एक बड़े आलू को मैंने अच्छे से धो के और इसको कद्दूकस कर लिया है, यहाँ पे पतले वाले कद्दूकस जो होता है उससे। और इसको हमें पानी में अच्छे से दो तीन बार वॉश कर लेना है, जिससे कि इसमें जो एक्स्ट्रा स्टार्च होता है वो निकल जाए, क्योंकि जब एक्स्ट्रा स्टार्च रहता है ना तो हमारा जो रेसिपी है वो उतना खास्ता नहीं बनता है, क्रिस्पी नहीं बनता है। तो इसलिए स्टार्च हटाना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है इसको, और इसको अभी पानी में छोड़ देंगे ताकि ये काला ना पड़े। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा लिया है, इसमें आधी टेबल स्पून मैंने ऑयल डाल दिया है और ऑयल के गर्म होते ही इसमें डाल देंगे आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच राई और इसी के साथ आधी चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी तिल। और जैसे ही ये सब चटक जाएंगे फिर इसमें मैं डाल दूँगी आलू के लच्छों को। अच्छे से इसको हमें हाथ से पानी निचोड़ देना है और फिर हमें ऐड करना है कढ़ाई में। तो इस तरह से सारे आलू के लच्छों को हम डाल देंगे और इसको हल्का सा हमें सौते कर लेना है, जिससे कि ये थोड़ा सा भुन जाए। ज़्यादा नहीं करना है, लेकिन आलू कच्चा है तो इसलिए थोड़ा सा हमें इसको सौते कर लेना है, लेकिन ज़्यादा नहीं गलाइएगा, नहीं तो इसका जो लच्छा है वो टूट जाएगा। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे भुनते हुए इसका कलर जो है थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाएगा और लो फ्लेम पर ही ये प्रोसेस करें। आप देख सकते हैं जो आलू है वो हल्का हल्का पानी छोड़ रहा है। तो अब ये अच्छे से भुन चुका है, इससे ज़्यादा हमें इसको बिल्कुल भी नहीं भूनना है। तो अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे एक कप मैं सूजी ले रही हूँ, तो उसके लिए दो कप पानी डालूंगी और मैंने आलू लिया था इसके लिए आधा कप एक्स्ट्रा पानी डालेंगे, यानी कि टोटल यहाँ पे मैं ढाई कप पानी डाल रही हूँ। अगर आप केवल सूजी ले रहे हैं तो एक कप सूजी के लिए दो कप पानी परफेक्ट होता है। तो यहाँ पे ढाई कप मैंने पानी डाल दिया है और अब इसमें डाल दूँगी मैं स्वादानुसार नमक और आधी चम्मच यहाँ पे मैं डाल दूँगी इसमें चिली फ्लेक्स। और चिली फ्लेक्स डालने के बाद अच्छे से इसको हमें पानी बॉयल होने तक पका लेना है। और जैसे ही पानी बॉयल होने लगेगा तो आप देख सकते हैं जैसे पानी बॉयल होने लगा है, इसमें मैं डाल दूंगी जो हमारा सूजी है। तो इसको थोड़ा-थोड़ा करके ही डालिए, एक बार में ज़्यादा नहीं डालना। इस तरह से डालते जाएं और मिक्स करते जाएं, छोड़ना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो इसमें लम्स बंध जाते हैं। तो इस तरह से देखिए इसको चलाते रहना है और ये प्रोसेस हमें लो फ्लेम पर ही करना है, जिससे कि सूजी अच्छे से पक जाए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसको धीरे-धीरे जैसे जैसे आप चलाएंगे ना वैसे वैसे इसका जो है थिकनेस बढ़ता जाता है, इसकी कंसिस्टेंसी अच्छी होती जाएगी। आप धीरे धीरे देखेंगे और इससे सूजी भी अच्छे से पकता जाता है। तो अब इसको थोड़ा सा और चटपटा बनाने के लिए और हल्का कलर आने के लिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च आधी चम्मच। इससे इसका कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी चटपटा सा थोड़ा सा हो जाता है। और इसको हमें लगातार इस तरह से चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। और आप देख सकते हैं धीरे धीरे देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है, जबकि इसमें हमने हल्दी बिल्कुल नहीं डाला है। और इसको हमें अच्छे से चलाते रहना है। आप देखेंगे कि सारा जो मिक्सचर है वो एक जगह पे सिमट रहा है। इस तरह से जब सिमटने लगे फिर हमें गैस को ऑफ़ कर देना है, ये देखिए। और अब गैस को ऑफ़ करके इसको हमें ढक के छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए, जिससे कि ये अपने भाप में ही अच्छे तरह से पक जाए। तो इसको यहाँ पे ढक के मैंने 10-15 मिनट के लिए छोड़ दिया था, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है इसको। तो चलिए 15 मिनट के बाद यहाँ पे मैं इसको निकालती हूँ। आप देख सकते हैं कि ये इतना ठंडा हो चुका है जिससे कि इसको हम छू सकें। तो ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो सूजी है तो कड़ा हो जाएगा ये। तो यहाँ पे मैंने इसको परात में निकाल लिया था और अब इसमें मैंने डाल दिया है कटे हुए धनिया के पत्ते और कटी हुई करी पत्ता। करी पत्ता से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब हल्का सा हाथ में ऑयल लगा लें और फिर इसको हमें अच्छी तरह से मैश करना है। जैसे हम आटा लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से इसका डो हमें एकदम अच्छे से स्मूथ करते हुए लगा लेना है, जिससे कि ये एकदम अच्छे से मैश हो जाए। इससे क्या होगा तो हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल आटा जैसा लग रहा है ना, इसी तरह हमें अच्छे से इसको लगा लेना है। तो हाथ में आप हल्का सा ऑयल लगा लें जिससे कि ये चिपकेगा नहीं। और जिस परात में आप निकालें या थाली में, उसमें भी आप ज़रूर से ऑयल लगा दें। तो यहाँ पे ये देखिए इसको मैंने एक जगह कर लिया है और अब हाथ में लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और इसका हम थोड़ा सा बॉल लेंगे इस तरह से और इसको हमें अच्छे से स्मूथ कर लेना है इस तरह से। और फिर दोनों हाथों हथेली से इस तरह से इसको गोल करेंगे और हल्का सा दबा देंगे। और अब आप कोई पेन ले लीजिए, पेंसिल ले लीजिए या फिर जो हम दाल को मथने वाला होता है ना वो ले ले सकते हैं और उसके जो डंडा होता है पीछे से उससे इस तरह से छेद कर दीजिए, या फिर आप फिंगर की सहायता से भी इस तरह से बना सकते हैं होल की तरह। और ये देखिए इस तरह से हमें इसका डिज़ाइन बना लेना है। आप अगर केवल टिक्की शेप में बनाना चाहते हैं तो आप वैसे भी बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे और इसी तरह से जितना भी हमारे पास है उसका हमें तैयार कर लेना है। तो अच्छे से जो इसका छेद है उसको थोड़ा स्पेस दीजिए, नहीं तो जब हम फ्राई करते हैं ना तो वो चिपक जाता है आपस में। तो इस तरह से सारा मैंने बना के रेडी कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम चलते हैं यहाँ पे चल गैस की तरफ। और ये छोटा वाला मेरी बेटी बनाई थी तो उसने बोला दिखाने के लिए, तो मैंने आपको दिखा दिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने जो है कढ़ाई चढ़ा लिया है और इसमें ऑयल डाल दिया है और ऑयल को हमें अच्छा गर्म होने देना है, ना मीडियम ना लो, एकदम अच्छे से जब ऑयल गर्म हो जाए फिर ही हमें इसमें हमारा जो नाश्ता है उसको रखना है। अगर आप कम गर्म ऑयल में डालेंगे तो नाश्ता जो है वो बिखर जाएगा क्योंकि ये सूजी से बना हुआ है। तो इसीलिए हमें अच्छी तरह से इसको गर्म करना है और हाई फ्लेम पर ही हमें इसको पकाना है। तो इस तरह से जब अगर हाई फ्लेम पे बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए तो आप मीडियम कर सकते हैं, लो फ्लेम पे बिल्कुल ना पकाएं, नहीं तो बहुत ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब कर लेगा और ये बिखरने भी लगता है। और जब एक साइड से पक जाए तभी इसको पलटना है, तुरंत बिल्कुल ना पलटें। तो इस तरह से हमें इसको पलट लेना है और आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। तो इसको हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही पकाना होता है। तो इस तरह से इसको हमें पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है जब तक कि इसका कलर जो है वो गोल्डन कलर में ना आ जाए। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर जो है वो एकदम चेंज हो चुका है। तो जब ये थोड़ा सा पक जाए फिर आप फ्लेम को मीडियम कर लें और इस तरह से अच्छी तरह से हमें इसको दोनों साइड से पका लेना है। और आप कलर देख सकते हैं इसका कितना अच्छा कलर आया है। तो अब इसको हमें निकाल लेना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो इसी तरह जितना भी हमारा नाश्ता है उसको आप बना के पका सकते हैं। तो चलिए, और जब हाँ आपने बना के रखा था ना उसी टाइम अगर फ्रिज में स्टोर कर देंगे तो पार्टी टाइम में आप बना सकते हैं। तो अभी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए कितना क्रिस्पी बन के ये तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर इसको एक बार ट्राई करिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, बाय बाय।